तो दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि INS Vikrant के बाद अब इंडियन नेवी के द्वारा IAC-2 मतलब इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट कैरियर 2 को लेके तैयारी किया जा रहा है। तो वहीं पे दोस्तों ये भी कंफर्म हो चुका है कि इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट कैरियर 2 असल में पैंतालीस हजार टन के ही आसपास के एक ऐसा एयरक्राफ्ट कैरियर होगा जो INS Vikrant के ही सिस्टर कैरियर होगा। हालांकि दोस्तों अगर देखा जाए तो इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट कैरियर 2 को लेके कुछ साल पहले तक जो प्लान था उसके अंतर्गत पैंसठ हजार टन भारी भरकम एयरक्राफ्ट कैरियर को इंडियन नेवी के तरफ से IAC-2 programme के अंतर्गत बनाया जाना था। पर फिलहाल दोस्तों इस प्रोग्राम को थोड़ी देर के लिए टाल दिया गया है और IAC-2 के जगह में IAC-3 पैंसठ हजार टन के या उससे भारी भरकम एयरक्राफ्ट कैरियर होगा। पर वहीं पे दोस्तों दूसरे तरफ कोची शिपयार्ड लिमिटेड जो कि पहला इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट कैरियर का निर्माण किया है उसके तरफ से एक ऐसा बयान आया है जो अगर हकीकत का शक्ल ले लेता है तो शायद भारत के पैंसठ हजार टन या उससे भारी भरकम सुपर कैरियर का सपना कभी पूरा ना हो। बेसिकली दोस्तों कोची शिपयार्ड लिमिटेड के मैनेजिंग डायरेक्टर के तरफ से हाल ही में एक बयान में बताया गया है कि इंडिया को बेहतरीन टेक्नोलॉजी के मिड साइज एयरक्राफ्ट कैरियर को लेके अपना सोच रखना चाहिए। मतलब एक तरीके से आप कह सकते हैं कि कोची शिपयार्ड लिमिटेड बड़े आकार के एयरक्राफ्ट कैरियरों के जगह में मध्यम साइज के एयरक्राफ्ट कैरियरों के पक्ष में है। दोस्तों हाल ही में मीडिया को इंटरव्यू देते हुए कोची शिपयार्ड लिमिटेड के एक वरिष्ठ अधिकारी की तरफ से यह बताया गया है कि शिप बिल्डिंग टेक्नोलॉजी में अगर इंडिया को देखा जाए तो फिलहाल इंडिया काफी आगे है और इंडिया के तरफ से फिलहाल इसी तरीके से आगे बढ़ते हुए बड़े आकार के बल्क कैरियर के जगह में मध्यम वर्ग के टेक्नोलॉजिकल एडवांस और सुपीरियर जहाजों के तहत अपने सोच को रखना चाहिए। इवन दोस्तों इस वरिष्ठ अधिकारी के बयान को एक तरीके से कोची शिपयार्ड लिमिटेड के मैनेजिंग डायरेक्टर और चेयरमैन मधु एस नायर के तरफ से भी सपोर्ट किया गया है और उनका भी यही मानना है कि मीडियम साइज के टेक्नोलॉजिकल एडवांस और सुपीरियर एडवांस वेसल ही इंडिया के लिए बेहतर होगा। अब दोस्तों एग्जैक्टली यहाँ पे कोची शिपयार्ड लिमिटेड के चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर के तरफ से बड़े एयरक्राफ्ट कैरियरों के कंस्ट्रक्शन के विरुद्ध में तो किसी भी तरीके का बयान नहीं दिया गया, लेकिन उनके बयान का अगर इनडायरेक्ट मतलब निकाला जाए तो एक तरीके से इसे आप एयरक्राफ्ट कैरियरों के साथ ही रिलेटेड कर सकते हैं, क्योंकि फिलहाल एक बहुत बड़ा डिबेट यहीं पे ही चल रहा है कि इंडिया के लिए नेक्स्ट एयरक्राफ्ट कैरियर किस आकार के और किस तरीके का होना चाहिए। फिलहाल दोस्तों जल्द से जल्द एयरक्राफ्ट कैरियर की आवश्यकताओं को देखते हुए इंडियन नेवी के तरफ से सेकंड इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट कैरियर के रूप में INS Vikrant के ही सिस्टर शिप निर्माण करने का इरादा जहां पे बनाया गया है, तो वहीं पे कुछ रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि parallelly third indigenous aircraft carrier को लेकर भी इंडियन नेवी के तरफ से सोचा जा रहा है। और आपके जानकारी के लिए यहाँ पे बता दूं कि इंडिया में फिलहाल एक ऐसे ड्राई डॉक का भी निर्माण किया गया है जो अस्सी हजार टन तक के जहाजों का निर्माण कर सकता है। ऐसे में कुछ जगहों में आशा किया जा रहा है कि जब सेकंड इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट कैरियर का कंस्ट्रक्शन शुरू होगा तब थर्ड इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट कैरियर के रूप में एक पैंसठ हजार से लेकर अस्सी हजार टन के दरमियान के जहाज के ऊपर भी भारत काम शुरू कर देगा। पर अगर दोस्तों कोची शिपयार्ड लिमिटेड के मैनेजिंग डायरेक्टर और चेयरमैन की तरफ से दिया गया बयान के तहत इंडियन नेवी आगे बढ़ता है तो इसके अंतर्गत बड़े एयरक्राफ्ट कैरियरों को तो तैयार नहीं किया जाएगा, लेकिन इंडियन नेवी में शायद संख्यामूलक रूप में काफी अधिक एयरक्राफ्ट कैरियर हो और दोस्तों वो एयरक्राफ्ट कैरियर 40 से पचास हजार टन के दरमियान का होगा। और दोस्तों इसमें आधुनिक टेक्नोलॉजी मतलब फिलहाल भारत के पास जिस टेक्नोलॉजी के एयरक्राफ्ट कैरियर है उससे काफी गुना अधिक आधुनिक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हो सकता है। हालांकि दोस्तों अगर इन एयरक्राफ्ट कैरियर को और अधिक आधुनिक टेक्नोलॉजी खास करके कैटापुल्ट लॉन्चिंग सिस्टम और एडवांस अरेस्टिंग गियर जैसे इक्विपमेंटों से लैस करना है तो इसके लिए एयरक्राफ्ट कैरियर के आकार थोड़ा बड़ा होना आवश्यक है। जबकि वहीं पे दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो फ्रांस के पास भी लगभग इतने ही वजन के एयरक्राफ्ट कैरियर है जो कि कैटापुल्ट लॉन्चिंग सिस्टमों से भी लैस है और एडवांस अरेस्टिंग गियर से भी लैस है। मतलब एक तरफ जहां पे महत्वपूर्ण कैरियर टेक्नोलॉजी के लिए बड़े एयरक्राफ्ट कैरियरों को महत्वपूर्ण रूप में देखा जा रहा है तो वहीं पे फ्रांस के जो एयरक्राफ्ट कैरियर है ये सभी चीजों को रद्द करता है, मतलब इन सभी मिथ्स को खत्म करता है। अब दोस्तों इस तरीके का अगर सजेशन के तहत इंडियन नेवी आगे बढ़ता है तो मेरा मानना यह है कि कभी इंडियन नेवी के लिए बड़े एयरक्राफ्ट कैरियरों का सपना पूरा नहीं होगा। हालांकि दोस्तों आधुनिक टेक्नोलॉजी तो इससे इंडियन नेवी के पास आ सकेगा, लेकिन जिस तरीके के बड़े एयरक्राफ्ट कैरियर अमेरिका इस्तेमाल कर रहा है और जिस तरीके के बड़े एयरक्राफ्ट कैरियर चाइनीज ने भी अपने बेड़े के लिए बना रहा है, उस तरीके के बड़े एयरक्राफ्ट कैरियरों का भी जरूरत इंडियन नेवी को है। हालांकि वहीं पे दोस्तों कुछ वेस्टर्न एक्सपर्टों का भी मानना है कि बड़े एयरक्राफ्ट कैरियर काफी अधिक वेनरेबल होता है और इसी कारण की वजह से अमेरिका को भी छोटे एयरक्राफ्ट कैरियरों की तरफ शिफ्ट होना चाहिए और अमेरिका के भी एक प्लानिंग के अंतर्गत छोटे एयरक्राफ्ट कैरियरों का कॉन्सेप्ट है। हालांकि दोस्तों छोटे एयरक्राफ्ट कैरियरों में मुश्किल ये है कि इसके लिए कई सारे कैरियर स्ट्राइक ग्रुप बनाना पड़ेगा और दोस्तों ऐसे कैरियर स्ट्राइक ग्रुप के जो एयर पावर है वो कम होगा और दूसरी तरफ छोटे एयरक्राफ्ट कैरियरों को न्यूक्लियर पावर एयरक्राफ्ट कैरियरों के रूप में बनाया नहीं जा सकता। अब दोस्तों एक तरफ जहां पे एयरक्राफ्ट कैरियरों को लेके फिलहाल जो खबर आ रहा है वो एयरक्राफ्ट कैरियर के संकल्प को दुविधा में डाल सकता है, तो वहीं पे दूसरी तरफ इंडियन एयरफोर्स के कुछ प्रोजेक्टों को लेके एटलीस्ट इंडियन एयरफोर्स और defence research and development organisation अपना मन को 100% बना चुका है। दोस्तों ऐसे प्रोजेक्टों में Astra mark two beyond visual range air to air मिसाइलों का भी जिक्र किया जा रहा है और रिपोर्ट के मुताबिक इस तरीके के जो मिसाइल है ये न्यूमरो यूनो मिसाइल होगा। अब यहाँ पे आप लोगों को लग सकता है कि ये न्यूमरो यूनो असल में होता क्या है, तो आपके जानकारी के लिए बता दूं कि न्यूमरो यूनो असल में एक इटालियन वर्ड है जिसका मतलब होता है नंबर वन। और रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि ये जो Astra mark two beyond visual range air to air missile को defence research and development organisation के द्वारा इंडियन एयरफोर्स के लिए डेवलप किया जा रहा है। असल में ये जो मिसाइल है ये इंडियन एयरफोर्स के सभी फाइटर एयरक्राफ्टों का primary beyond visual range air to air missile होगा। और दोस्तों ये भी बताया जा रहा है कि अस्त्र मार्क टू मिसाइलों को इस तरीके से बनाया जा रहा है कि ये फुल्ली इंटीग्रेटेड एक ऐसा मिसाइल होगा जिसे कि इंडियन एयरफोर्स अपने सभी तरीके के एयरक्राफ्टों में खाली फिट ना कर सके, बल्कि ये इंडियन एयरफोर्स के लिए काफी आसानी से एडेप्टेबल भी हो और इंडियन एयरफोर्स के beyond visual range air to air capability का कॉर्नर स्टोन भी हो।
अब दोस्तों अस्त्र मार्क वन मिसाइलों को बना के भारत की तरफ से already beyond visual range air to air capability को हासिल किया जा चुका है, लेकिन वहीं पे दूसरी तरफ अस्त्र मार्क टू मिसाइलों को लेके भी भारत को एक क्रिटिकल माइलस्टोन हासिल हुआ है। और दोस्तों ये उसके बिना गाइडेंस के साथ फ्लाई था। रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि इसका एक टेस्ट हुआ था जहां पे प्रोपल्शन कैपेबिलिटी का परीक्षण किया गया था। और दोस्तों अब ये भी दावा किया जा रहा है कि नेक्स्ट फेज में इसके कॉम्प्रिहेंसिव फुल मिसाइल कॉन्फ़िगरेशन का टेस्ट किया जाएगा, मतलब संपूर्ण मिसाइल के कॉन्फ़िगरेशन के साथ इसे टेस्ट किया जाएगा। दोस्तों यहाँ पे आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि अस्त्र मार्क टू मिसाइल असल में अस्त्र मार्क वन मिसाइलों से भी काफी अधिक ताकतवर और काफी गुना अधिक रेंज वाला मिसाइल होगा। रिपोर्ट के मुताबिक इसका मैक्सिमम रेंज 160 किलोमीटर तक होगा, जो कि चाइना के पी एल फिफ्टीन ई जैसे मिसाइलों के मुकाबले में अधिक रेंज का होगा। मतलब चाइना के पी एल फिफ्टीन ई मिसाइल जहां पे 145 किलोमीटर है, तो वहीं पे इससे करीब करीब ये 15 किलोमीटर अधिक रेंज तक टारगेट को निशाना बना सकेगा। दोस्तों अस्त्र मार्क टू मिसाइलों को आसानी से मीटियोर जैसे मिसाइलों के साथ कंपेयर किया जा सकता है। हालांकि यूरोप में मीटियोर के जिस वर्जन का इस्तेमाल किया जाता है उसका रेंज 200 किलोमीटर और उससे भी अधिक है। अस्त्र मार्क वन मिसाइल जहां पे 110 किलोमीटर रेंज वाला मिसाइल है, तो वहीं पे दोस्तों इन मिसाइलों को एम वन ट्वेंटी सी एमराम मिसाइलों के साथ कंपेयर किया जाता है। अब दोस्तों अस्त्र मार्क वन मिसाइलों को तो बना के ऑलरेडी इंडियन एयरफोर्स के सुखोई थर्टी एम के आई और मिग ट्वेंटी नाइन जैसे एयरक्राफ्टों में इंटीग्रेट किया जा रहा है, तो वहीं पे तेजस एयरक्राफ्टों के लिए भी अस्त्र मार्क वन मिसाइलों को इंटीग्रेट किया जा रहा है। और दोस्तों अस्त्र मार्क टू मिसाइलों को लेकर बताया जा रहा है कि इसे आसानी से सभी एयरक्राफ्टों में अडॉप्ट किया जा सके, इसलिए इन मिसाइलों के साथ एक इजेक्टर लॉन्चर को भी तैयार किया जाएगा जो इन मिसाइलों का एक प्राइमरी हिस्सा होगा। और दोस्तों इससे मिसाइलों को लॉन्च करना भी आसान होगा और दूसरी तरफ इससे मिसाइलों के जो रिएक्शन टाइम है वो भी काफी कम होगा। दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को ये भी जान के रखना चाहिए कि अस्त्र मार्क टू के अलावा भी अस्त्र श्रेणी के अंतर्गत और दो मिसाइलों का निर्माण भारत की तरफ से किया जा रहा है, जिनमें अस्त्र मार्क थ्री मतलब करीब करीब 300 किलोमीटर रेंज वाला मिसाइल भी है और अस्त्र I R मतलब इंफ्रारेड गाइडेड मिसाइल मतलब 80 किलोमीटर रेंज वाला अस्त्र मिसाइल भी है। कुल मिला के दोस्तों भारत के तरफ से अस्त्र श्रेणी के अंतर्गत 80, 110, 160 और 300 किलोमीटर रेंज वाले मिसाइलों को जहां पे बनाया जा रहा है, तो वहीं पे अपने एयर टू एयर मिसाइलों के डेवलपमेंट के इस कैपेबिलिटी का इस्तेमाल करते हुए भारत की तरफ से एन जी सी सी एम मतलब next generation close combat missile के रूप में भी एक short range air to air मिसाइलों को तैयार किया जा रहा है। अब दोस्तों अस्त्र मार्क टू मिसाइलों को लेके जो न्यूमरो यूनो का जिक्र किया जा रहा है, असल में ये कुछ और नहीं बल्कि इन मिसाइलों को सभी एयरक्राफ्टों में मतलब भारत के विदेशी एयरक्राफ्टों से शुरू करके सभी तरीके के स्वदेशी एयरक्राफ्ट मतलब Tejas mark one, mark one A, Tejas mark two, A M C A, A M C A mark two, twin engine deck based fighter aircraft सभी एयरक्राफ्टों में इंटीग्रेट करने का ही इरादा है। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि भारत की तरफ से पैंसठ हजार टन से शुरू करके अस्सी हजार टन तक के भारी भरकम एयरक्राफ्ट कैरियरों को बनाना चाहिए या फिर जो मिड साइज के एयरक्राफ्ट कैरियर का कॉन्सेप्ट बताया जा रहा है उसके तहत ही आगे बढ़ना चाहिए? कमेंट करके अपने राय अवश्य दीजिए। दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।